जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप? आप हमेशा खुश रहिए, खुद भी खुश रहें और अपने आसपास जितने भी लोग हैं उनको भी खुश रखने की कोशिश करें। मेरे प्रिय दोस्तों, प्यार एक ऐसी चीज़ है जिससे किसी को भी अपना बनाया जा सकता है। दुनिया में बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो प्रेम की परिभाषा को बखूबी समझते हैं। वो कहते हैं ना कि प्यार तो अनमोल होता है, प्यार ना देखे जात पात, प्यार ना देखे रंग रूप, ये तो मनमोहा है। बस यही बात सौ फीसदी सच है कि प्यार तो वही होता है कि जब आपका दिल किसी भी इंसान के लिए धड़क उठे और दिल से ये आवाज़ आए कि यही है, बस यही है वो व्यक्ति जिसके साथ हम हर पल गुजार सकते हैं। उसे ही पक्का और सच्चा प्रेम माना जाता है। लेकिन जिंदगी में कभी-कभार ऐसा भी हो जाता है कि जिससे आप प्रेम करने लगे और आप उसके प्रति आकर्षित हो और उसको पाना भी चाहते हैं, पर वो आपसे दूर हो जाए या आपके प्रेम को समझ ही ना पाए, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही काम का है। इस वीडियो में हम गुरुजी का एक ऐसा उपाय आपको बताने वाले हैं जिसको करते ही आप अपने प्यार को आसानी से पा सकते हैं। चलिए अब आपको बताते हैं कि आपको करना क्या है। इस उपाय में कुछ खास नहीं है, बस बहुत सिंपल सा उपाय है। लेकिन एक बात याद रखें कि इस उपाय को आपको रात्रि यानी रात में ही करना होगा, ये तभी असरदार होगा। जिसको भी आप प्रेम करते हो, रात्रि में उनका पांच बार नाम अपने पैर के नीचे अंगूठे से लिखकर आह यम्मी आह यम्मी बोलकर सो जाइए और सुबह उठते ही खाए पिए बिना, कुछ बोले बिना, पानी मुंह में लेकर आह व्यामी आह यामी बोलकर उस पानी को अंगूठे पर डाल लीजिए। फिर देखिए कैसे चमत्कार दिखता है। ये सटीक उपाय आपके जीवन में आपका प्रेम वापस ले आएगा। इस उपाय का सच में कोई तोड़ नहीं है। आप एक बार जरूर इस उपाय को करें जिससे आपका सच्चा प्रेम आपके पास चला आएगा। जिससे आप सच्चा प्रेम करते हो, इस उपाय को करने के बाद वो आपके पास होगा। आप अपनी आंखों से खुद ये चमत्कार देखेंगे। गुरुजी का ये उपाय आपका जीवन संवार देगा। अगर आपको गुरुजी का ये उपाय पसंद आया है तो आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।
अगले फिर किसी उपाय को लेकर आपसे ज़रूर मिलेंगे, लेकिन यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ ज़रूर बताना चाहूँगी। अगर आपको भी गुरुजी से बात करनी है या इस उपाय को करने में आपको कोई शंका महसूस होती है, कोई परेशानी होती है, तो आप हमारे गुरुजी से बात कर सकते हैं। और ध्यान रहे, आप जब ये उपाय कर रहे हों तो आपकी मंशा बिल्कुल साफ होनी चाहिए, क्योंकि अच्छी नीयत और साफ नीयत से किया गया कार्य ही सफल हो पाता है। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।